बहुत सारी लोग ऐसे हन जिनननों कड़ी खान देनाल वात रोग या फिर जोड़ांता दर्द बहुत ज्यादा हो जान्दा है पर कड़ी दे बहुत ज्यादा फाइदेवी हन दे हन आओ एसनों सई तरीके नल बढ़ान दी विदी जानिये सत शिर्यकाल जी मैं हां डॉक्टर गगन प्रीत को और ते तुसी वेख रहे हो पंजाबी आयरवेधिक रसोई आज जैसे अपनी रसोई दे विच लंच रेसिपी त्यार कर रहे हैं हां जिस दे विच कड़ी ते चावल बननंगे लंच दे लई एहे डाइट बहुत ही ज्यादा वदिया है लंच यानि के दुपैर दा पोजन एस दे लई दई लई है या फिर तुसी लसी ले सकते हो मेरे को लगपग इत्थे अद्दा किलो दई है मैं एस दे विच तिनक वड़े चमच वेशन दे पादते हैं होना से कु एस दे विच हलदी पा लऊंगी चमच वी छोटा है हलदी वाला एस करके डेड़ चमच पह जाएगा वैसे भी कड़ी दे विच थोड़ी जे हलदी सानों ज्यादा पाणी पैंदी है जिवे असी दाल विच पॉन दे हां एस तो बाद असी एस विच स्वाद अनुसार नमक पा दियांगे थोड़ा बात गरम मसाला पाया जा सकता है पर क्योंकि हुन असी लसन वगेरा होर चीजा वर्त लेंदे हां एस करके फिल हाल मैं सिरफ कड़ी दे विच एन्ने कू मसाले ही पाए हन ताकि असी इसनों बैलन्स रख सके हुन सारिया चीजा नों सी चंगी तरा म विच में एक लीटर तो थोड़ा ज्यादा ही पानी पाया है काट नहीं है इन्ना पानी प्या जावेगा हुन असी इकवरी थोड़ा पामांगे बाद विच जदों सी इसनों पकॉना है पानी होर पा दियांगे कड़ी नों ज्यादा गाड़ा बनाओन दा बहुता फाइदा नहीं हुन दा जैसी इसनों पेट रोगां दे ले बनाओना चौन दे हाँ पेट दी अगनी नों ठीक करन ले बनाओना चौन दे हाँ तो इसनों पतला पतला बनाईए ता आई बहुत वदिया फाइदा कर दी ह कड़ी दा जदो कोल त्यार कर रहे सी एदर मैं पानी वी उबलन लई रख दिता सी एक ग्लास चावल नो एक कंटा पे की रख्या है दो तिन वरी तोके असी पे दियांगे उस तो बादो पानी असी कड़ देना है ते पिज्जे होई चावल मैं उबल दे गरम पानी वीच पा रही है एक ग्लास चावल लेा है ते टाई ग्लास पानी लेा है एस नो असी बस सिम कर देंगे क्योंकि पानी दे वीच उबाला ता आई रहा है सिम करके इस नो सी स्टीम करके ही पका मांगे चावल नो पकौन दा ए तरीका बहुत ज्यादा वधिया है एस तरीके नल चावल बहुत हलके बंदे हन ते पच्चन मिच कोई समस्या नहीं कर दे जे तुसी चावला नो ना पे सको तो हानू जल्दिच बनाओने पैन ता तुसी थोड़े खुले पाणी दे विच इनना नो पादेओ ते थोड़ा जया पाणी जदो चावल पक जान पाणी नो बार काड़ देओ ते ओस तो बाद टाक के रख देओ ते पाफ विच पकन देओ जे तुसी पाणी जड़ा न दा चावला न दा मंड हुंदा है उस नो बार नहीं कड़ना चौन दे ता पहला ही चावला नो कंटा डेड कंटा प्योंके रख देओ ते उस तो बाद ही ओ पाणी काड़ के असी इस नो पकाल मांगे एस विच एक चमचा में देशी के ओदा पादेता है ते स्वाद अनुसार असी एस विच लून भी हुने ही पादेना है एद दास तो बारा मिनिट दे विच्छी त्यार हो जानगे कड़ी बनाउन दे ले असी एक कड़ाई ले ले है बहुत सारे लोग ये पुछ दे हन कि पितल दी कड़ाई नो कली कराणा जरूरी है एस ले जरूरी है कई वार असी खटियां चीजां बनाणिया हुन दिया हन जिवे कि ए पितल दी कड़ाई है एस नो कली किता होया है होन इस तो बाद आसी एस्विच कड़ी बना सक दे हां या फिर सानू कदी टमाटर दा तड़का लोना पैंदा है तासी ला सक दे हां जे तुसी कली नहीं कराई होई तासी सिरफ मिठियां चीज़ां इस्विच बना सक दे हां या फिर कोई वी खटाई वाली चीज एस विच नहीं बना सकते। कड़ी नू बनाओन दे लई मैं थोड़ा जा सरों दा तेल लेया है। लगपग ज्यादा तर मैं एही वर्त दी हां। ये तो हानू ज्यादा तिजाब बनदा है ताथ उसी देसी के ओदे विच कड़ी बना सकते हो। या फिर नारियल दा तेल। होन जिवे ही तेल हलका जग गरम होन लगएगा इस चो सेक निकलन लगएगा असी एस दे विच कटे होई लंबे-लंबे प्याज पादेने हन। होन कुछ साबत मसाले पामांगे। पहला इस करके नहीं पाए क्योंकि ओ गरम तेल विच साड़ जान दे। थोड़े जए मैं सौफ ले रही हैं लगपग अद्दा चमचा ए हरे मोटे सौफ हन एस तो बाद अद्दा चमचा ही मैं एस विच जीरे दपा रही हैं अद्दा चमच दे लगपग ही असी मोटा तनिया एस दे विच पा लेना हैं एस सब चीजां वात शामक हन अगनी पा रही हैं एक चुथाई चमच दे लगपग कडी नो होर ज्यादा पाचक बनाओन ले ते पेट रोगां दे उपर बहुत चंगा काम करन दी ले असी एस विच कट्या होया लसन पा रही हैं साथ तो आठ कलिया मैं लसन दिया ले आ हन कडी दे विच असी ज्यादा लसन पा पा सकते हैं एस ते नाल स्वाद भी बहुत ज्यादा बाद जान दा है ते ए ज्यादा गुंकारी बन जान दी है ते हुन जेडा मौसम है एस मौसम विच कडी दे विच लसन दा तड़का बहुत वदिया लगदा है कड़ी बनाओं दा हर किसे दा अलागलग तरीका हुन्दा है मैं बिल्कुल ऐसे तरीके नाल कड़ी बनाओं दी है जेडी की एपिटाइजर दा काम कर दी है जेवे कोई बहुत ही चंगा जा स्वाध जा सूप होवे जेडा जे तो हानू पुख नहीं लग रही कदी रोटी खान दा जी नहीं कार रहा या पेट कई दिना तो लग रहा है कि तंग हो रहा है अपसेट रेंदा है या कबज रेंदी है ता ओदे उपर बहुत ही वदिया कम कर दी है होण एस्विच में कुछ सबजियां भी पा रही है गाजर होवे, थोड़ा किया होवे किसे भी तरह दी कोई भी सब्जी तोहानू ज्यादा पसंद है या सविच कट के पाई जा सकती है ता होँवी ज्यादा वदिया टेस्टी बन जान दी है तो ईलावा मैं या सविच थोड़ी जई मेथी पा रही है मेथी ते तनिये दे पते तो के असी बरी कट ले हन ओवी एस दे विच पाद यांगे जिस दे नाल इस दा स्वाध भी बहुत वदिया वाद जानदा है पाचक हो जानदी है ते जोड़ा दे दर्द लेवी मेथी बहुत ही वदिया कम कर दी है कड़ी दे विच पाईयां गईयां बहुत सारियां चीजां ऐसी हन जिडियां शरीर दे विच जे वादू सोज होवे उसनू भी काट कर दिया हन एना सबजिया नू असी ओदो तक पकाणा है जदो तक आलू गल नहीं जानदा क्योंकि जदो असी इस विच जड़ी असी कोल त्यार किता है ओ पादयांगे ता उस तो बाद आलू जे कच्चा रह जानदा है चंगी तना गलदा नहीं है इस करके पहला असी सबजिया नू थोड़ा जया पकामांगे 10 मिंट सानू ए सारे प्रोसेस ते लाग जान देने जदो तक आसी कड़ी दे लई एक सबजी त्यार कर दे हां एस नू चंगी तरह एक वरी हिला के सेख के असी टाक के रख देना है विच्चों एक दो वरी हिला के चेक भी कार लवांगे जदो सा आप विच बहुत पारी बन जान दी है क्योंकि पहला तासी तल के पकोड़े बनाओंदे हां जेड़े बहुत ज्यादा पारी हुन दे हन ते उस तो बाद कई वरी जदो सी गाड़ी कड़ी बनाओंदे हां तो उस विच भी वेसंदा कोल काफी गाड़ा बनाया जान दा है एस तरह दे कड़ी पचन दे विच दे हजम करन विच बहुत आखी हो जान दी है पर जे तुसी कड़ी नो बिलकुल पतला पतला बनाओंगे ते जेड़ियां वी सबजिया ना लसी पकोड़े बनाओंदे हां उनना नो वैसे ही एस विच पकालाओंगे ता स्वाद भी चंगी बन जान दी है जिनना नो गैस बदहजमी ब्लोटिंग कबज रेंदी है उनना लही तब बहुत फाइदेमंधी है जोडा दा दर्द वात रोग फैटी लिवर या फिर हाई केलेस्ट्रोल हाई बीपी दे पेशन्ट वी जे एस तरीके नलकडी बनाके खान दे हन कदी 15 दिना वी चिकवार या 10 दिना चिकवार ता ए उनना नो नुगसान नहीं करेगी सगो चंगी लगेगी चावल एदर बन के बिलकुल तियार हो गये हन असी गैस बन करके टक के चावला नो रख द्यांगे एनना नो बिलकुल भी हिलाया नहीं है बस देख लिया कि पाणी उ लगपग जड़ा एक ओल है एक लीटर ता है एस तो इलावा एस ते विच एक लीटर पाणी में होर पाद्यांगी ता एक डो लीटर दे लगपग हो जाएगा जे तुसी थोड़ी गाड़ी बनाणा चौन दे हो ता पानी थोड़ा काट रख सकते हो या फिर वेसंदा एक चमचा एस विच फालतू पाया जा सकता है पर बहुत ज्यादा गाड़ी ते बहुत ज्यादा खटी लोड़तों कड़ी नहीं बनाणी चाहिदी जदों भी अगनी मंध हुन्दी है ता कईया नों बिल्कुल पुख ही नहीं लगदी ते हार वेले लगदा है कि पेट पर्या पर्या है जिवे की पित्ते दिया पत्रियां विच भी इस्तरा मसूस हुन्दा है ओस टाइम ते जैसी थोड़ियां खटियां चीजां लेंदे ह जिसने नाल हाजमा बहुत वदिया हुजांदा है मूदा स्वात जी खराब होया हुवे किसे लंबे बुखार तो बाद तामी सानों इस्तरा दिया चीजां दी लोड हुन्दी है जेडियां अगनी दीपन कार सकन ते दौारा पुखनों जुगा सकन ओस दे लई ये रेसिप बहुत वदिया है जिनना लोड सी ओनना पाणी पादिता है होन असी उबाल उन्दा इंतजार करांगे कड़ी विच उबाला आगया है 2 तो 3 मिंट असी इसनों एसे तरीके उबलन देांगे वदिया तरीके नल जदो एह चंगी तरह दो-तिन मिंट उबल जाएगी असी गैस नू मठा कर दियांगे ते अद्धे कंटे तक ता इनू पका ही पकाणा है थोड़ा चाहो ता ज्यादा भी पका सकते हो ए पतली ही रहेगी क्योंकि असी वेसन जड़ा है और कट पाया है पर एक कड़ेगी जिनना ज्यादा एक कड़ेगी ओनी ज्यादा गुंकारी ते चंगी बनेगी कड़ी नू बन्दियां अद्धा कंटा हो गया है इस लोग ऐसते पक रही सी विच्चो विच्चो असी इसनू हिलाया पर हूने बिलकुल त्यार है देखो ए हून वी ओनी ही पतली लग रही है बिलकुल इसे तरांदी सूप टाइप जड़ी कड़ी हुंदी है ए वाक्य ही बहुत जयादा वधिया हुन दी है जित्खे वी किते तो हड़े पेत विच किसे वी तरांदी तक्लीफ हुवे जे तुसे स्वाध लिए खांदे हो या फिर तो हानू कोई समस्या नहीं है तथ तुसे कड़ी ते चावल जवे असी नॉर्मल खांदे हां जिननी लोड विच बहुत समा लगौंदा है, ता असी कड़ी ज्यादा खानी है, चावल बहुत थोड़ी लेने हैं, या रोटी बहुत थोड़ी लेनी है, फिर असी चावलां दे विच कड़ी नहीं पामांगे, कड़ी दे विच चावल पामांगे, एस तरीके तुसी बिलकुल थोड़े चावलां दी वरतों करके भी अपना पेट पार सक दे हो जेड़े वेट लॉस करना चौन दे हन उना लई विए बहुत ही चंगी रैमेडी है कि तुसी वड्डा बोल पारके कड़ी दा ले लवो बस एक बहुत ही छोटे जे कड़ चावलां दी ले लो ते हौली हौली करके खा हो गए हन क्योंकि चड़े कड़ी है ए थोड़ा जा खटा फूड है एस करके ना ता ये ब्रेक्फस्ट दे लई कोई बहुत ज्यादा वदी ऑप्शन है क्योंकि स्वेरे स्वेरे असी खाली पेट हुंदे हा ता इस तरह दिया चीजना सानू थोड़ा एसड़े टीवी कार सक दिया हन ते ना ये रात दे पोजन ले कोई आइडियल फूड है एस नो खान दा सब तो ज्यादा चंगा समा है दुपैर दा पोजन यानि के लंच टाइम ता बेस्ट लंच हो सकदा है पेट रोगा ले वेट लॉस ले कबज दे ले तुसी एस नो जरूर ट्राइ करके जा सकते हन या दली नालवी इसनो खादा जा सकता है एसी साड़ा आज दा वीडियो उमीद कर दी हां कि तो हानो बहुत पसांदा आया होएगा मैं फिर मिलांगी किसे होड नवी जानकारी देनाल ता तक लिए सत्च्रियकाल